खबर डिंडौरी से आ रही है, जहां अस्पताल में भर्ती महिला अपनी आप बीती सुनाते सुनाते फूट फूट कर रो पड़ी। उसने कहा, वो लाठी डंडों से पीटते रहे, लेकिन किसी ने मुझे बचाया नहीं। बिलखते हुए उसने कहा, मेरी इज्जत लूटने की कोशिश की। उसने मामला जादू टोने के शक में झगड़े का है। डिंडौरी के किसलपुरी गांव में एक महिला को बीच सड़क पर उसके ही पड़ोसी युवक ने पत्नी और बेटी के साथ मिलकर बेरहमी से पीटा। युवक के परिवार को शक था कि महिला की सास जादू टोना करती है। पीड़ित महिला का आरोप है कि युवक ने उसके साथ अश्लील हरकत भी की। इस घटना का वीडियो सोमवार को सामने आया। पुलिस ने दोनों पक्षों के खिलाफ केस दर्ज किया है। वहीं घायल महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पीड़ित महिला ने बताया कि मैं अपनी सास और 3 साल की बेटी के साथ रहती हूँ। पति काम के सिलसिले से नागपुर में है। रविवार की शाम पड़ोस में रहने वाली आरती ने जादू टोने की बात को लेकर मुझसे बहस शुरू कर दी। उसने मुझे बड़ा सा पत्थर उठाकर मार दिया। मेरे मुंह से खून निकलने लगा। इतने में आरती की मां रागिनी और पिता प्रमोद राव आ गए। उन्होंने मिलकर लाठी डंडे से पीड़िता को पीटना शुरू कर दिया। आरती हमेशा उसकी सास पर जादू टोना का शक करती है। वह पहले भी कई बार विवाद कर चुकी है। रविवार को फिर उसने अचानक विवाद शुरू कर दिया। इस दौरान उसके माता पिता उसे समझाने की बजाय पीड़िता के साथ ही मारपीट करने लगे। वे पीड़िता को लाठी डंडों से पीट रहे थे। आरती के पिता ने पीड़िता के साथ अश्लील हरकत भी की है। इस दौरान लोग तमाशा देखते रहे, कोई पीड़िता को बचाने नहीं आया। बाद में कुछ लोगों ने पीड़िता को उनसे छुटाया। सिटी कोतवाली निरीक्षक CK Sirame ने बताया कि रविवार की शाम शिकायत पर प्रमोद राव और आरती राव के खिलाफ केस दर्ज किया है। वहीं आरती की शिकायत पर महिला और उसकी सास के खिलाफ भी केस दर्ज किया है। जांच के बाद कार्यवाही की जाएगी।
खून निकलने लगा बहुत ज़्यादा, तो मैंने बोली देख इतना बड़ा पत्थर मारे, गांव वाले कोई नहीं छुड़ाए सर जी।
कितने लोग मारपीट कर रहे थे?
वहाँ पे 3 लोग, उसकी लड़की मारी, उसका घर वाला मारा, उसका पति मार, उसकी बीवी मारी।
ग्राम केसरपुरी से विवाद होने के संबंध में फरियादी थाने पर आए थे, जिसमें दो पक्षों के बीच में विवाद हुआ था। दोनों पक्षों के तरफ से थाने पर काउंटर FIR की गई है।